नमस्कार दोस्तों, सहीम खान ने कनाडा में फहराया भारतीय फिल्मों का परचम और जीता बेस्ट एक्टर का खिताब। भारतीय फिल्म और टीवी actor saheem khan ने अपनी फिल्म इकराम के जरिए कनाडा में जीत का परचम फहराते हुए देश को बहुत ही ज्यादा गौरव किया है। कनाडा में आयोजित क्रिएशन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इकराम को बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है। बतौर डायरेक्टर सहीम की ये पहली फिल्म है। सहीम खान ने अपनी एक्टिंग से जूरी को भी बहुत ज्यादा इम्प्रेस किया है और इसी फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर के अवार्ड से भी नवाजा गया है। गौरतलब है कि सहीम एकमात्र ऐसे भारतीय अभिनेता हैं जिन्हें इस श्रेणी में ये अवार्ड मिला है। हाल ही में अपनी शॉर्ट फिल्म खातून की खिदमत को मुंबई के जियो मामी मुंबई फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया था। इस फिल्म का लेखन और निर्देशन भी सहीम खान ने खुद ही किया था। सहीम खान और इस फिल्म की उपलब्धि इसलिए भी और भी खास है क्योंकि इसमें ना तो पॉपुलर स्टार्स हैं और ना ही इस फिल्म का बजट ज्यादा है। आपको ये जानकर भी आश्चर्य होगा कि इस फिल्म की शूटिंग महज 15 दिनों में पूरी कर ली गई थी और इस फिल्म को मेड हेड प्रोडक्शन के तहत रुबाब खान और ITES heroines private limited के बैनर तले प्रोड्यूस किया गया है और इसे लिखा है सामिल खान ने। तो वहीं फिल्म को बड़ी ही खूबसूरती से अपने कैमरे में कैद किया है। सहीम खान एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं। एक्टिंग, राइटिंग के अलावा उन्होंने डायरेक्शन में भी अपना हाथ आजमाया और हर जगह कामयाबी पाई है। तमाम तरह के अवार्ड्स का मिलना उनके हुनर पर बस एकमात्र मुहर है। तो देखते हैं कि सहीम खान जो हैं वो आगे क्या-क्या अपनी जो प्रतिभा है वो सामने लाते हैं और कितना ज्यादा सम्मान पाते हैं। तो मैं जल्दी लौटूंगी बॉलीवुड से जुड़ी या फिर एंटरटेनमेंट से जुड़ी Latest News के साथ। Thank you so much की watching Todez. For more news channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को भी जरूर डाउनलोड करें और आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं।